नमस्कार दोस्तों, इससे पहले जो अपने चैनल पर 50 जिलों के मानचित्र की वीडियो अपलोड की थी, उसमें से आपके अधिकतर के प्रश्न थे कि सर राजस्थान में 19 नए ज़िले बनाए गए हैं, तो 19 नए ज़िले बनने के बाद अब वर्तमान में राजस्थान में कुल कितने ज़िले हो गए हैं, 50 जिले हैं या बावन जिले हैं। अगला आपका प्रश्न था कि राजस्थान का सबसे बड़ा जिला कौन सा होगा, राजस्थान का सबसे छोटा जिला कौन सा होगा और राजस्थान के कितने जिले पाकिस्तान के साथ सीमा बनाएंगे। इन्हीं प्रश्नों पर अपने बात करेंगे मानचित्र के साथ इस वीडियो में। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं राजस्थान में जो नए बनाए गए जिले हैं, यहाँ अनूपगढ़, falodi, जोधपुर पूर्व, जोधपुर पश्चिम, balotra, sanchor, डीडवाना, कुचामन सिटी। इसके बारे में भी आपके कमेंट्स थे दोस्तों कि डीडवाना और कुचामन को अलग अलग जिला बनाया गया है, परंतु डीडवाना कुचामन सिटी नागौर से अलग कर एक ही जिला बनाया गया है। नीम का थाना, कोटपुतली, जयपुर उत्तरी, जयपुर दक्षिणी, दूदू, kherthal, डीग, गंगापुर सिटी, ब्यावर, kekdi, शाहपुरा, salumbar, ये 19 नए जिले राजस्थान में अब बनाए गए हैं 17 मार्च को अशोक गहलोत जी की घोषणा के बाद। दोस्तों देखा जाए तो राजस्थान में 33 पुराने जिले थे और नए जिले 19 थे, तो आपके फॉर्मूले के हिसाब से कुल बावन जिले होने चाहिए, परंतु ऐसा नहीं है। जो जोधपुर और जयपुर, ये जो दोनों जिले थे दोस्तों, इनका विभाजन कर इन्हें जोधपुर पश्चिमी और जोधपुर पूर्व और जयपुर को जयपुर उत्तरी, जयपुर दक्षिणी, दूदू आदि में विभाजित कर दिया गया। तो अपने इन दोनों को घटाना पड़ेगा 33 में से, तो बचे 31 प्लस 19। अब वर्तमान में राजस्थान में 50 जिले हैं। अगला आपका जो प्रश्न है, राजस्थान का सबसे बड़ा जिला और राजस्थान का सबसे छोटा जिला कौन सा है? तो दोस्तों राजस्थान का सबसे बड़ा जिला पहले जैसलमेर था और वर्तमान में भी जैसलमेर ही राजस्थान का सबसे बड़ा जिला रहने वाला है, क्योंकि इसमें कोई परिवर्तन नहीं किया गया है। उसके बाद राजस्थान का सबसे छोटा जिला पहले दोस्तों धौलपुर था। अभी तक कोई भी आधिकारिक तौर पर आंकड़े अपने को प्राप्त नहीं हुए हैं। अब हो सकता है कि राजस्थान का कोई अन्य जिला सबसे छोटा जिला बन जाए, तो इसका आपने अभी तक कुछ भी नहीं कह सकते। अब अपने आगे बात करते हैं राजस्थान के सीमावर्ती जिलों के बारे में कि कितने जिलों की सीमा पाकिस्तान के साथ लगेगी। तो दोस्तों यह जो रेड क्लिफ रेखा है, यानी कि पाकिस्तान के साथ राजस्थान की 1070 किलोमीटर की सीमा लगती है, जिसमें राजस्थान के पहले श्रीगंगानगर, बीकानेर, जैसलमेर और बाड़मेर, ये चार जिले अपनी अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाते थे, परंतु वर्तमान में एक नया जिला अस्तित्व में यहाँ आ चुका है अनूपगढ़। तो देखा जाए अब पाकिस्तान के साथ राजस्थान के पांच जिले लगेंगे, श्रीगंगानगर, अनूपगढ़, बीकानेर, जैसलमेर और बाड़मेर। और पाकिस्तान के जो पहले नौ जिले लग रहे थे वही लगे हैं, क्योंकि वहां कोई परिवर्तन नहीं हुआ है, राजस्थान में परिवर्तन हुआ है। दोस्तों अब बात करें अपने सबसे कम अंतर्राष्ट्रीय सीमा की, तो पहले बीकानेर जिले की सबसे कम एक सौ अड़सठ किलोमीटर की सीमा लगती थी, परंतु वर्तमान में नए जिले बनने के बाद गंगानगर, अनूपगढ़ और बीकानेर इन तीन जिलों में से किसी एक जिले की जो सीमा है सबसे कम पाकिस्तान के साथ लगने वाली है, परंतु अभी तक यह निर्धारित नहीं है। ऐसा ही जैसलमेर के साथ है। जैसलमेर की सीमा पहले चार सौ चौंसठ किलोमीटर की लगती थी, वो अब भी चार सौ चौंसठ किलोमीटर की ही रहेगी, इसमें कोई परिवर्तन नहीं हुआ है। दोस्तों आप सभी से एक महत्वपूर्ण बात यह भी करनी थी कि अब नए जिलों की घोषणा हो चुकी है, तो क्या नए जिले आने के बाद ही तैयारी शुरू की जाए या अपनी तैयारी को निरंतर रखा जाए? तो मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, जो दो हज़ार आठ में प्रतापगढ़ जिला बनने की घोषणा हुई थी, इसे अस्तित्व में आने में दोस्तों एक साल का समय लगभग लग गया था। तो यह तो उन्नीस जिले हैं, इसमें अभी बहुत समय लगेगा, परिसीमन होगा, टाइम लगने वाला ये काम है। आप अपनी पढ़ाई को निरंतर रखें। फिर भी यह चुनावी वर्ष है तो हो सकता है कि इसमें थोड़ा कम समय लगे, परंतु आप जो पुरानी वीडियोज़ हैं या पुरानी किताबें हैं आपके पास, उन्हीं से अपनी पढ़ाई को निरंतर रखें। हो सकता है बाजार में नई किताबें आने में एक से दो साल का समय लग जाए, तो आप अपनी पढ़ाई बिल्कुल भी मत छोड़िएगा। तो दोस्तों चैनल पर आप नए थे तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर करें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।